Hello everyone, welcome back to my channel Innovation Skills India. Friends, today I'm gonna share with you a most beautiful story by which you will be able to improve your English communication skills, English language. Okay, so without waste your time, let's get start the video and let's see what's in the story. Okay, तो हम लोग इस english story का हम लोग इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट देखने वाले हैं। सो, आइए देखते हैं। इस english story का शीर्षक यह है the Brahmin and his enemies. ठीक है, ब्राह्मण और उसके शत्रु यानी कि दुश्मन। एनिमी का मतलब होता है शत्रु, दुश्मन। ओके, ब्राह्मण और उसके दुश्मन। लॉन्ग एगो, बहुत पहले, ए पुअर ब्राह्मण लाइव्ड, एक गरीब ब्राह्मण रहता था, विथ हिज फैमिली, अपने परिवार के साथ, इन ए स्मॉल हाउस, एक छोटे से घर में। ठीक है, इन ए स्मॉल हाउस, एक छोटे से घर घर में, विथ हिज फैमिली, अपने परिवार के साथ एक गरीब ब्राह्मण रहता था। ठीक है, ए लॉन्ग एगो, बहुत पहले। हिज डिसाइपल्स, ठीक है, his disciples would help him with a food and cloth. ठीक है, उसके डिसाइपल्स का मतलब होता है शिष्य या फिर चेला। ठीक है, यानी कि उसके चेले वुड हेल्प हिम, उनकी मदद करते थे, विथ फूड एंड क्लोथ, यानी कि भोजन और कपड़े से। ठीक है, उनकी चेला उनके चेला मदद करते थे उनको भोजन और कपड़े से। ही सम हाउ, वे कैसे भी, ही सम हाउ, वे कैसे भी, मैनेज टू पास, दिन मतलब गुजारने लगे, हिज डे, अपना दिन। ठीक है, he somehow managed to pass his day, वे कैसे भी अपना दिन गुजारने लगे। वन डे, एक दिन, the Brahmin received two calves as a gift from one of his disciples. ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एक दिन ब्राह्मण को प्राप्त हुआ, ठीक है, ब्राह्मण जो है, ब्राह्मण को मिला टू काल्व्स यानी कि दो बछड़े, एज ए गिफ्ट, गिफ्ट के रूप में, from one of his disciples. ठीक है, उनके एक शिष्य से, उनके एक शिष्य से गिफ्ट के रूप में, उपहार के रूप में दो बछड़े प्राप्त हुए। ठीक है, ही वाज ओवरजॉयड, वो बहुत ही आनंद था। ही वाज ओवरजॉयड, वो बहुत ही खुश था। दाव, हालांकि, he had difficulty in arranging for fodder and grain to grain to the calves. ठीक है, ध्यान दीजिएगा, हालांकि वह परेशानी में था, इन अरेंजिंग यानी कि व्यवस्था करने में, ठीक है, यानी कि उसे व्यवस्था करने में कठिनाई हो रही थी। He had difficulty in arranging, उसने उससे व्यवस्था करने में कठिनाई हो रही थी, फॉर फूडर यानी कि भोजन के लिए, and grain for the calves, और बछड़े की अनाज के लिए। ठीक है, बछड़े की अनाज के लिए और भोजन के लिए व्यवस्था करने में उसे कठिनाई हो रही थी।
ही मैनेज टू फीड, वह खिलाने में सफल रहा, टू काल्प्स, दो बछड़े को, ठीक है, वे दो बछड़े को खिलाने में सफल रहा। ईयर्स पास्ड बाय, साल बीतते गए, ईयर्स पास्ड बाय, साल बीतते गए। एंड द काल्प्स ग्रेव अप, और बछड़े बड़े होकर इनटू टू बुलुक्स, ठीक है। देखिए बुलुक्स का मतलब क्या होता है, आ, बैल, ठीक है, यानी कि बछड़े बड़े होकर, मतलब बड़े होकर वे दो बैल बन गए। A thief had seen the bullocks, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, टिस्प का मतलब होता है चोर और बुलुक्स का मतलब होता है बैल, यानी कि ए टिस्प हैड सीन, एक चोर देखता था, द बुलुक्स यानी कि बैलों को। The foolish Brahmans does not even, does not even know the proper use of this bullocks, ठीक है, यानी कि मूर्ख ब्राह्मण डजेंट इवन नो, ये भी नहीं जानता है, ठीक है, ये भी नहीं जानता है प्रॉपर यूज यानी कि उचित उपयोग ऑफ दिस बुलुक्स, ठीक है, इन, अ, बैलों का, ओके, यानी कि मूर्ख ब्राह्मण, अ, इन बैलों का उचित उपयोग नहीं जानता है। I will steal, I will steal, मैं चुरा लूँगा बुल्क्स यानी कि बैलों को, एंड सेल देम, और उन्हें बेच दूँगा, ही थॉट, उसने सोचा, ठीक है, यानी कि आई विल स्टील, मैं जो है चुरा लूँगा बैलों को, एंड सेल देम, और उन्हें बेच दूँगा, ही थॉट, उसने सोचा। डैट इवनिंग, उस शाम, डैट इवनिंग, उस शाम, the thief started for the Brahmin house, यानी कि चोर जो है ब्राह्मण के घर की ओर चल पड़ा। The thief started for the Brahmin house, ब्राह्मण के घर की ओर चल पड़ा। While on this, on his way, यानी कि रास्ते में, कह सकते हैं कि उसके रास्ते में, वाइल ऑन हिज वे, उसके रास्ते में, द टिस्प वाज स्टॉप्ड, ठीक है, यानी कि चोर रोका गया बाई ए फायर्स डेमन, ठीक है, यानी कि एक भयंकर राक्षस के द्वारा, ठीक है, एक भयानक राक्षस के द्वारा चोर रोका गया। आई एम हंग्री, मैं भूखा हूँ, I will eat you, I will eat you, मैं तुम्हें खाऊंगा, सेड द डेमन, राक्षस ने कहा। इन ए थंडरिंग वॉइस, यानी कि गरजते हुए आवाज़ में, थंडरिंग का मतलब क्या होता है कि गरजना, इन ए थंडरिंग वॉइस, गरजते हुए आवाज़ में। वेट वेट, ठीक है, इंतज़ार करो, रुको। डियर फ्रेंड्स, प्यारे दोस्त, आई एम ए टिच, मैं एक, sorry, okay, I am a thief, मैं एक चोर हूँ। I am on my way to Brahmin house, ठीक है, मैं ब्राह्मण के घर जो है, ब्राह्मण के घर के रास्ते में हूँ। टू स्टील, चुराने के लिए, हिज बुल्क्स यानी कि उसके बैलों को, ठीक है, उसके बैलों को चुराने के लिए हूँ। यू कैन ईट, आप खा सकते हो, the Brahmin instead for me, ठीक है, यू कैन ईट द ब्राह्मण, आप ब्राह्मण को खा सकते हो, you can eat the Brahmin, आप ब्राह्मण को खा सकते हो, इंस्टीड ऑफ मी, मेरे बदले, इंस्टीड का मतलब क्या होता है कि के बदले में, और किसके बदले में, तो ऑफ मी, मेरे बदले। सेड द टिस्फ, चोर ने कहा। द डेमन एग्रीड, यानी कि राक्षस सहमत हो गया। The thief and the demon proceed towards the Brahmin house, यानी कि चोर और राक्षस और प्रोसीड टुवार्ड्स मतलब चल पड़े ब्राह्मण हाउस, ब्राह्मण के घर। रीचिंग, रीचिंग का मतलब होता है पहुंचना, ठीक है, यानी कि reaching the house of Brahmin, ब्राह्मण के घर पहुंचकर, ठीक है, ब्राह्मण के घर पहुंचकर द टीफ सेड, चोर ने कहा, ठीक है, चोर ने कहा, let me take the bulls and go, ठीक है, let me take the bulls, मुझे बैलों को ले लेने दो, एंड गो, और मुझे जाने दो, ठीक है, बैलों को लेकर मुझे जाने दो। देन यू, तब तुम, कैन ईट द ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण को खा सकते हो, ठीक है, तब तुम ब्राह्मण को खा सकते हो। नो, नहीं, लेट मी ईट, मुझे खाने दो, ब्राह्मण फर्स्ट, पहले ब्राह्मण को, ठीक है, नहीं पहले मुझे ब्राह्मण को खाने दो। आई एम हंग्री, मैं भूखा हूँ। रोड द डेमन, देखिए रोड का मतलब होता है दहाड़ना और डेमन मतलब राक्षस, यानी कि राक्षस ने दहाड़ा। द टू स्टार्टेड टू क्वारल, ठीक है, दोनों झगड़ने लगे। क्वारल का मतलब होता है कि झगड़ा करना, और स्टार्ट कर दिया यानी कि शुरू कर दिए, यानी कि दोनों झगड़ने लगे। The noise woke up the Brahmin, ठीक है, नॉइज़ का, का मतलब होता है कि हल्ला से, ठीक है, यानी कि आवाज़ सुनकर हल्ले से वोकअप जग गया ब्राह्मण, ठीक है, मतलब आवाज़ से ब्राह्मण जग गया। एज सुन एज जैसे ही, एज सुन एज जैसे ही, ही सॉ द डेमन, जैसे ही उसने राक्षस को देखा, ही स्टार्टेड चैंटिंग सम मंत्रा, ठीक है, चैंटिंग का मतलब होता है कि जपने लगा, जपना, यानी कि उसने जपना शुरू कर दिया सम मंत्रा, कुछ मंत्र, ठीक है, यानी कि ही स्टार्टेड चैंटिंग सम मंत्रा, उसने कुछ मंत्र जो है जाप करने लगा। The demon uttered a sharp cry, राक्षस ने यानी कि, अ, तीखा मतलब तीव्र चीखा, ठीक है, तीव्र चीखा मतलब जोर से चीखा। ए ए आई ई ई, ओके, मतलब ए ए आई ई ई कह करके, अ, तीव्र चीखा। एंड डिसअपियर्ड और गायब हो गया, ठीक है, एंड डिसअपियर्ड और गायब हो गया। Then the Brahmin got hold a stick, thick stick, देखिए थिक स्टिक का मतलब क्या होता है कि मोटी लाठी, ठीक है, थिक स्टिक मोटी लाठी। फिर या फिर तब ब्राह्मण ने एक मोटी लाठी पकड़ी, ठीक है, मोटी लाठी पकड़ी। You try to steal my bulls, ठीक है, बुलक्स, तुमने, आ, तुम मेरे, आ, बैलों को चुराने की कोशिश की है, ठीक है, यू ट्राइड, तुमने कोशिश की है, टू स्टील माई बुल्स, मेरे बैलों को चुराने के। डिड यू, क्या, क्या तुमने, ओके, क्या डिड यू, क्या तुमने, सेड द ब्राह्मण, ब्राह्मण ने कहा। एंड ही थ्रस्ट द टिस्प, ठीक है, और उसने चोर की पिटाई की, ठीक है, थ्रस्ट द टिस्प, चोर की पिटाई की। थस इस प्रकार Brahmin saved himself from the demon, ठीक है, थस इस प्रकार ब्राह्मण जो है सेव्ड हिमसेल्फ, खुद को बचाया, फ्रॉम द डेमन, राक्षस से, ठीक है, ब्राह्मण राक्षस से अपने आप को बचाया। एंड इवेंचुअली और अंततः, एंड इवेंचुअली और अंततः पनिश्ड द टिस्प, ठीक है, चोर को दंडित किया, ओके।
The Brahmin and his enemy, ब्राह्मण और उसके शत्रु, ठीक है, उसके दुश्मन, were separate from each other, ठीक है, एक दूसरे से अलग रहने लगे। ईच अदर का मतलब होता है एक दूसरे, सेपरेट मतलब होता है कि अलग अलग, यानी कि ब्राह्मण और उसके दुश्मन एक दूसरे से अलग अलग रहने लगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा प्रस्तुत ये इंग्लिश से शॉर्ट स्टोरी पसंद आए होंगे और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी हर एक कमेंट मुझे मोटिवेट करती है इस प्रकार की डेली english story लेकर आने के लिए। सो, मैं ऐसा करता हूँ कि आपको बहुत ही पसंद आएगी। मिलते हैं ऐसे ही शानदार स्टोरी के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, बहुत सारा प्यार, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।